नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका focus Ssc railway YouTube channel पर। आज के हम इस video में आपके रेलवे advance math के नॉर्मलाइजेशन वाले प्रश्नों को हल कराएंगे। देखिए दोस्तों, किसी भी EXAM को क्वालिफाई करने के लिए advance math बहुत ज़रूरी होता है, जो काफ़ी स्टूडेंट हमारे छोड़ देते हैं, लेकिन जो पढ़ते हैं advance math को और जिनके शिफ्ट में अगर पूछा जाता है तो अगर तीस क्वेश्चन भी सही सही करके आते हैं तो उनका नॉर्मलाइजेशन से साठ से सत्तर नंबर तक बढ़ जाता है। इसलिए आप ज़्यादातर advance math के प्रश्नों को करिए और प्रीवियस पेपर में जो पूछे गए प्रश्नों को उन्हीं प्रश्नों को उतना कर लीजिए, आप लोगों के लिए काफ़ी है। मैंने सारे कराया हुआ है, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा, आप लोग देख लीजिएगा। देखिए, जैसे आज के हमारे सेशन का फर्स्ट क्वेश्चन है, देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। ये प्रश्न आपका NTPC तीन मई 2016 को सेकंड पाली में पूछा गया प्रश्न है। देखिए प्रश्न को पढ़ते हैं। एक वर्ग के विकर्ण की लंबाई चार सेंटीमीटर है तो वर्ग के भुजा सेंटीमीटर में क्या होगी। देखिए जिन लोगों ने अगर हमारा पिछला वीडियो देखा हो वो आसानी से हल कर लें, क्योंकि इस टाइप के कई बार आपके NTPC EXAM में पूछे गए प्रश्न है और मैंने कराया हुआ है। देखिए हमारा क्या कह रहा है, वर्ग के विकर्ण की लंबाई, तो हमारा जो वर्ग होता है, जो हमारा वर्ग होता है उसके विकर्ण की लंबाई क्या होती है, वर्ग के विकर्ण की लंबाई हमारी क्या होती है, होती है आपका भुजा, क्या होती है, भुजा रूट दो होती है, भुजा रूट दो। लेकिन हमारा क्या है, लंबाई तो ज्ञात है विकर्ण की, तो मतलब हमारा ये दिया गया है चार, क्या दिया गया, चार सेंटीमीटर। अब हमको भुजा निकालना है तो भुजा आपका गुणे रूट दो हो जाएगा। देखिए रूट दो उधर लेके जाएंगे तो ये हमारा हो जाएगा आपका, देखिए भुजा बराबर क्या हो जाएगा, ये हमारा हो जाएगा चार रूट दो। लेकिन देखिए ऐसा कोई ऑप्शन है नहीं है, तो हम क्या करेंगे, देखिए सिंपल तरीका है आपका advance math, इसलिए कहता हूँ आप लोग ज़्यादा पढ़िए। ऊपर चार है तो हम रूट टू से रूट टू ऊपर नीचे गुणा करेंगे। जब रूट से रूट गुणा करेंगे तो ये हमारा ऊपर हो जाएगा चार रूट दो और बेटे में आ जाएगा दो, दो से दो काट देंगे तो हमारा दो से चार काटेंगे दो हो जाएगा, तो हमारा हो जाएगा टू रूट टू। ऐसा कौन सा ऑप्शन है आपका, ऑप्शन नंबर ए सही है। उम्मीद करता हूँ इस प्रश्न को समझ गए होंगे। इंपॉर्टेंट प्रश्न था, आप लोग नोट भी करते चलिएगा। चलिए दोस्तों अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड है हमारा, देखिए ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। ये प्रश्न आपका RRB भुवनेश्वर पटना में 2009-2004 में पूछा गया प्रश्न है। देखिए सारे प्रीवियस पेपर के करा रहा हूँ आपके advance math के, आप लोग जरूर सारे वीडियो को जरूर देख लीजिएगा EXAM से पहले पहले। देखिए एक समांतर चतुर्भुज जिसका आधार 9 सेंटीमीटर तथा 4 सेंटीमीटर है, इसका क्षेत्रफल वर्ग सेंटीमीटर में क्या होगा। देखिए हमारा, मैं अधिकतर बताता हूँ अपने जितने भी क्लास कराया हुआ है advance math के प्रीवियस पेपर के, हमेशा बताता हूँ कि आप advance math में कुछ चीज़ें हैं जो समझ लीजिएगा, आपका सारा क्लियर हो जाएगा। एक फार्मूला होता है, मैंने कराया हुआ, जो लोग नहीं देखे आप डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, आप लोग जरूर देख लीजिए। देखिए समांतर चतुर्भुज जो होता है उसका क्षेत्रफल क्या होता है हमारा, जो हमारा समांतर चतुर्भुज होता है उसका क्षेत्रफल क्या होता है हमारा, ये होता है आधार और गुणे में क्या होता है, ऊंचाई होता है, आधार गुणे ऊंचाई होता है। तो देखिए हमारा तो आधार ज्ञात है नौ, ऊंचाई भी ज्ञात है चार, इसको गुणा करेंगे नौ चौक छत्तीस सेंटीमीटर हो जाएगा। ठीक है, कितना हो जाएगा, छत्तीस सेंटीमीटर हो जाएगा। ऐसा देखिए कौन सा ऑप्शन है आपका, ऑप्शन नंबर सी सही है। उम्मीद करता हूँ इस प्रश्न को समझ गए होंगे। बस कुछ नहीं था, हमारा जो समांतर चतुर्भुज होता है उसका क्षेत्रफल होता है आधार गुणे ऊंचाई, आधार नौ है ऊंचाई चार है, इसको गुणा करेंगे तो आपका थर्टी सिक्स सेंटीमीटर आ जाएगा। देखिए जितना भी आप प्रश्नों को प्रैक्टिस करेंगे उतना ही समझ में आएगा किस टाइप के प्रश्न हमारे एग्जाम में advance math में पूछे जाते हैं। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। आज के हमारे सेशन का क्वेश्चन नंबर थर्ड है। देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। ये प्रश्न आपका आरआरबी कोलकाता 2006 में पूछा गया प्रश्न है। प्रश्न को ध्यान से समझते हैं। चौदह मीटर नौ मीटर कमरे के फर्श को ढकने के लिए तिरसठ सेंटीमीटर चौड़ी दरी के कितने मीटर की आवश्यकता होगी। देखिए पहले हम प्रश्न को ध्यान से पढ़ें, उसके बाद देखिए हमारा आंसर जो है मीटर में आ रहा है, तो हमारा कौन सा यूनिट है जो मीटर में नहीं है, बस हमारा ये यूनिट मीटर में नहीं सेंटीमीटर में, इसको हम मीटर में बदलेंगे। देखिए पहले हम इसको एक मीटर में कितना होता है सौ सेंटीमीटर, तो हमारा तिरसठ मीटर में तिरसठ सेंटीमीटर में कितना हो जाएगा, सौ से भाग कर देंगे तो ये हमारा आ जाएगा पॉइंट सिक्स थ्री सेंटीमीटर आ जाएगा। अब इसको हम हल करेंगे। हमसे पूछा गया चौड़ी दरी के कितने मीटर की आवश्यकता होगी, मतलब हमको मीटर मतलब लंबाई पूछा गया है, मतलब क्या पूछा गया, लंबाई पूछा गया है। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, पहले फर्श का जो है क्षेत्रफल निकालते हैं और बट्टे में क्या करते हैं हम दरी की चौड़ाई से भाग कर देंगे, दरी की चौड़ाई से भाग कर देंगे, बस आपका आंसर आ जाएगा। देखिए फर्श का क्षेत्रफल है चौदह गुणे नौ और बेटे में हमारा जो दरी की चौड़ाई है कितनी दी गई है आपका पॉइंट सिक्स थ्री सेंटीमीटर। हमने यहाँ पे इसको सेंटीमीटर में बदला है, देखिए यहाँ पे बदलने पे आया है, नहीं तो हमारा तिरसठ सेंटीमीटर था, इसको हमने मीटर में बदला है तो हमारा कितना आया है पॉइंट सिक्स थ्री मीटर आ गया। देखिए हम दशमलव को हटाएंगे, ऊपर सौ से गुणा कर देंगे। देखिए चौदह गुणे नौ गुणे सौ, सौ किए और बेटे में तिरसठ किए, क्योंकि हमने दशमलव हटा दिया। देखिए नौ सते तिरसठ, सात दूनी चौदह, तो हमारा कितना आ गया दो गुणे सौ, कितना हो जाएगा हमारा ये दो सौ मीटर। ऐसा कौन सा ऑप्शन है आपका, ऑप्शन नंबर ए सही है। उम्मीद करता हूँ प्रश्न को समझ गए होंगे। देखिए फिर से बता रहा हूँ, बस समझ लीजिएगा आप लोग। पहले इसको हम मीटर में बदलेंगे तो ये हमारा आ जाएगा पॉइंट सिक्स थ्री मीटर आ जाएगा। अब हम फर्श आपका जो पूछा गया है ढकने के लिए कितने आवश्यकता होगी आपका दरी को, तो हम पहले फर्श का क्षेत्रफल निकालेंगे। तो निकालने के लिए चौदह गुणे नौ करेंगे, आपका ये सेंटी आपका जो मीटर में आया दरी की लंबाई दी गई है आपकी चौड़ाई, इससे हम भाग कर देंगे। दरी की हमारी ये चौड़ाई है, तो दशमलव हटाने के लिए क्या करेंगे, चौदह गुणे नौ ऊपर सौ से गुणा कर देंगे, नीचे दशमलव हट जाएगा। इसको हल करेंगे, नौ सते तिरसठ, सात से काटेंगे सात दूनी चौदह, आपका दो गुणे सौ करेंगे तो ये हमारा दो सौ मीटर आ जाएगा। आपका ऑप्शन नंबर ए सही है। उम्मीद करता हूँ आप प्रश्नों को समझ गए होंगे।
ज़्यादा से ज़्यादा आप advance math के प्रश्नों को प्रैक्टिस करिए, क्योंकि आपको किसी भी EXAM के लिए नॉर्मलाइजेशन या क्वालिफाई कराने के लिए आपका advance math बहुत ज़रूरी होता है। और मैंने सारे आपके Railway में पूछे गए प्रश्नों को कराया हुआ है। देखिए, आप advance math के प्रीवियस पेपर को ही कर लेते हैं, इतना आप लोग लिए काफ़ी है। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, आप लोग जाके वहाँ से ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, अगर क्लास अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों के साथ जितने भी स्टडी रिलेटेड ग्रुप हैं, जो लोग तैयारी करते हैं, उनके साथ ज़रूर शेयर करिएगा। चलिए दोस्तों, फिर मिलेंगे इसी तरह के और महत्वपूर्ण क्लास के साथ। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।